क्या आप जानते हैं थंडे पानी के कंपारिजन में गरम पानी जल्दी बर्फ बन जाता है जी हां ऐसा इसलिए होता है कि गरम पानी थंडे पानी की तुलना में जल्दी इवापरेट होता है Evaporation एक तरह का cooling effect produce करता है जिससे गरम पानी तुरण ठंडा हो जाता है एं ठंडे पानी के comparison में जल्दी बर्फ बन जाता है उसी जगर ठंडे पानी में जादा dissolve gases होती है जो उसके freezing point को कम कर देती है ये fact आपको थोड़ा सा illogical लग सकता है एंके scientist के लिए भी काफी surprising है बट this is real इसे काफी experiment में study किया गया है इस फेनोमेना इस नोन अज एस MFEMBA effect इसका ये नाम तंजानिया हाई स्कूल के एक student इरेस्टो MFEMBA के नाम पर रखा गया है जिसने 1963 में इसे पहली बार observe किया था वेल और भी एसे amazing facts and information के लिए मेरे चैनल को subscribe करें and please like this video thanks for watching